मुंबई और maharashtra के कद्दावर नेता, कांग्रेस के कद्दावर नेता मिलिंद देवड़ा ने पार्टी छोड़ दी है। कांग्रेस से उन्होंने त्यागपत्र दे दिया है। आज सुबह ही उनका एक ट्वीट आया जो एक्स है अब, और उस पर एक पोस्ट उन्होंने लिखा और उन्होंने कहा कि वो कांग्रेस से त्यागपत्र दे रहे हैं और जो पचपन सालों से उनका और उनके परिवार का नाता है कांग्रेस से, उसको वो तोड़ रहे हैं। ये एक जो खबर आई, एक बुरी खबर आई कांग्रेस के लिए आज सुबह सुबह, उसे एक झटका माना जा रहा है कांग्रेस के लिए। और उसकी एक, एक बड़ी वजह तो ये है कि आज ही मणिपुर से राहुल गांधी ने खुद भारत जोड़ो न्याय यात्रा की शुरुआत की है और उसी दिन ये खबर आना कांग्रेस के लिए किसी झटके से कम नहीं है। लेकिन मिलिंद देवड़ा का कांग्रेस छोड़ना कांग्रेस के लिए तो झटका है ही है, लेकिन राहुल गांधी के लिए एक ज़्यादा बड़ा झटका है। उसकी वजह मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि राहुल गांधी ने कई ऐसे युवा नेता आज से दस पंद्रह साल पहले वो खोज कर लाए थे और उन्होंने पार्टी में उनको स्थान दिया था। और उस समय ये कहा जाता था कि ये सभी नेता यूथ ब्रिगेड हैं कांग्रेस के, राहुल गांधी के सभी करीबी माने जाते थे। और ये कहा जाने लगा था कि आगे चलकर यही नेता जो हैं राहुल गांधी के साथ साथ कांग्रेस का भविष्य तय करेंगे, कांग्रेस का भविष्य होंगे। उसमें आज जो सबसे ताज़ा तरीन नाम जो मिलिंद देवड़ा का हम सुन रहे हैं, लेकिन इसके अलावा और कई नाम थे उस वक्त। आप याद करिए, ज्योतिरादित्य सिंधिया का उसमें नाम था, इसके अलावा सचिन पायलट, आरपीएन सिंह, सुष्मिता देव उस समय एक बड़ा नाम थी। उसके अलावा जितिन प्रसाद का नाम था, प्रदीप जैन आदित्य थे। कई ऐसे नाम थे जिनको भंवर जितेंद्र सिंह का नाम मुझे याद आ रहा है। तो कई ऐसे नाम थे जिनको कहा जाता था कि वो राहुल गांधी के बेहद करीबी हैं और कांग्रेस में राहुल गांधी ने इन नेताओं को हैंडपिक किया है और उनको न सिर्फ हैंडपिक किया है बल्कि लोकसभा का टिकट दिलवाया है। और ये इनमें से ज़्यादातर नेता लोकसभा के न सिर्फ सांसद बने बल्कि इनमें से कई नेता तो अपने पहले या दूसरी टर्म में ही सांसद के तौर पर वो केंद्र सरकार में मंत्री बन गए। मनमोहन सिंह की उस समय सरकार थी यूपीए की, और इन सभी नेताओं को मंत्री बनाया, जिनमें मिलिंद देवड़ा भी शामिल थे, सचिन पायलट मंत्री बने, ज्योतिरादित्य सिंधिया, आरपीएन सिंह, जितिन प्रसाद, प्रदीप जैन आदित्य। तो ये सभी नेता नेताओं को मंत्री बनाया गया था और एक तरह से बड़ी चल चलती थी इन सभी नेताओं की, क्योंकि ऐसा माना जाता था कि ये राहुल गांधी के बेहद करीबी हैं। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि पिछले पाँच छः सालों में एक एक करके ये जितने नेताओं का हमने नाम लिया, इनमें से कई नेताओं ने पार्टी छोड़ दी।
चाहे वो आरपीएन सिंह हैं, चाहे वो जितिन प्रसाद हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया हैं, सुष्मिता देव हैं, इन सब ने एक एक करके पार्टी छोड़ दी। सचिन पायलट भी एक समय ऐसा आ गया था कि ऐसा लगने लगा था कि वो पार्टी छोड़ने ही वाले हैं और तकरीबन उन्होंने बगावत कर दी थी, वो पार्टी छोड़ने ही वाले थे। तो एक एक करके ऐसा क्या हो गया कि राहुल गांधी के जो सबसे करीबी लोग थे और जिनको माना जाता था कि वो कांग्रेस का आगे चलकर भविष्य तय करने वाले हैं, भविष्य बनने वाले हैं, उन्होंने एक एक करके पार्टी छोड़ दी। क्या इन सभी नेताओं को जैसे जैसे समय बीता और खासकर 2014 में जब से कांग्रेस पार्टी की सरकार गई और कांग्रेस विपक्ष में आ गई, तो क्या ऐसा लगा कि राहुल गांधी के नेतृत्व पर उनका भरोसा नहीं रहा? क्योंकि राहुल गांधी ही इन नेताओं को को लेकर आए थे। क्योंकि जैसे जैसे 2014 के बाद हम देखें, खासकर चुनाव परिणामों को देखें, तो एक एक करके कांग्रेस को बड़ी हार का सामना करना पड़ा, न सिर्फ राज्यों में बल्कि 2014 और 2019 के चुनाव में भी कांग्रेस को बड़ी हार का सामना करना पड़ा और कांग्रेस संगठन के तौर पर बेहद कमज़ोर होती चली गई। उत्तर प्रदेश का अगर उदाहरण लें अगर हम, तो वहाँ कांग्रेस की हालत सबको मालूम है। विधायक के नाम पर केवल एक विधायक है और माफ़ करिएगा दो विधायक है और एक सोनिया गांधी एक इकलौती सांसद है वहाँ से। तो वहाँ से जितिन प्रसाद और आरपीएन सिंह जैसे नेताओं ने पार्टी छोड़ दी। इसके अलावा ज्योतिरादित्य सिंधिया पंद्रह बीस सालों से कांग्रेस मध्य प्रदेश में सत्ता से बाहर है, तो ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पार्टी छोड़ी और उनके साथ साथ कई नेता पार्टी छोड़कर बीजेपी में आ गए, चूंकि खुद ज्योतिरादित्य सिंधिया भी, ने भी बीजेपी ज्वाइन कर ली। तो मिलिंद देवड़ा का जो पार्टी छोड़ना है वो कांग्रेस के लिए तो एक बड़ा झटका है ही। मुंबई में हम जानते हैं मिलिंद देवड़ा एक कद्दावर नेता हैं, उनके पिताजी स्वयं मुंबई कांग्रेस के सालों तक अध्यक्ष रहे थे और वहाँ से चार बार सांसद रहे मुंबई दक्षिण से, तीन बार वो राज्यसभा के सांसद रहे। तो बड़ा राजनीतिक परिवार है मिलिंद देवड़ा का। तो ऐसे समय में उन्होंने कांग्रेस छोड़ी है। जैसा मैंने कहा कि राहुल गांधी की भारत छोड़ो भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू हो रही है और दो तीन महीने में लोकसभा के चुनाव भी शुरू होने वाले हैं। ऐसे में अब कांग्रेस को तो विचार करना ही पड़ेगा कि इस इस मलीस को, इस बीमारी को कैसे वो दूर करें अपने संगठन में। लेकिन राहुल गांधी के लिए भी एक बहुत बड़ी सोचने वाली ये बात हो गई है कि एक एक करके आखिर जो एक प्रसिद्ध गाना है हिंदी फिल्मों का कि बिछड़े सभी बारी बारी, तो राहुल गांधी के लिए ये बात बिल्कुल सही साबित होती है। और जिसको कहते हैं कि घर को आग लगी घर के चिराग से, तो जिन नेताओं को राहुल गांधी हैंडपिक कर, कर लाए थे और उन ऐसा लगता था कि अब ये राहुल गांधी के सिपाही कहा जाता था उनको, उन सब ने बारी बारी करके कांग्रेस छोड़ दी। तो इसकी वजह क्या सिर्फ वो नेता हैं?
ये उन नेताओं की महत्वाकांक्षा है, या ये भी है कि राहुल गांधी और कांग्रेस का जो नेतृत्व है वो उनको साथ रखने में नाकामयाब रहा और न सिर्फ संगठन में बल्कि लगातार जो चुनाव परिणाम आते रहे कांग्रेस के प्रतिकूल, उसका भी अब ये असर देखने को मिल रहा है। तो कांग्रेस और राहुल गांधी को अब काफ़ी कुछ विचार करना होगा, काफ़ी कुछ चिंतन करना होगा कि अगर एक एक करके ऐसे ही युवा नेता को पार्टी छोड़कर जाते रहे तो फिर पार्टी का भविष्य कैसा होगा, पार्टी का भविष्य खतरे में होगा। तो अब कांग्रेस के साथ साथ राहुल गांधी को भी गहन चिंतन करने की जरूरत पड़ेगी। नई दिल्ली से Prashant, NDTV India.